ठीक है, पहले वाले केस में फंक्शन कॉन्टिन्यूस है, ठीक है, बट नॉन डिफरेंशिएबल है ये, ठीक है, f dash a does not exist. क्यों? क्योंकि L S D R S D अलग अलग आ रहा है, ठीक है। अच्छा, L S D R S D अलग अलग आ रहा है बट दोनों इंडिविजुअली एग्जिस्ट कर रहा है, तो यहाँ पे जो ग्राफ का शेप आया जिस पॉइंट पे नॉन डिफरेंशिएबल है उस पे ये कॉर्नर टाइप आ गया, या फिर इसको हम ऐसे बोलते हैं शार्प पॉइंट आ गया। जैसे अगर मैं इस ग्राफ के ऊपर ऐसे चलूँ तो ये तो स्मूथली जा रहा है, अचानक ए पे जाके क्या हो गया, अचानक डेफिनी सॉरी डायरेक्शन चेंज हो गया। मतलब तुम ऐसे देखोगे अगर मैं इस कर्व पे चलना शुरू करूँ, बी पॉइंट से मान लिया चलना शुरू किया, तो ये ग्राफ स्मूथली चेंज हो रहा है, स्मूथली चेंज हो रहा है ए तक, ठीक है। जैसे हम ऐसे जा रहे हैं चलते चले जा रहे हैं, बट ए पे जाके क्या हो गया कि सडनली डायरेक्शन चेंज हो गया। सडनली डायरेक्शन चेंज होने से ये क्या हो गया, स्मूथ नहीं बचा, स्मूथ नहीं बचा, इसको हम ऐसे बोल सकते हैं कि ग्राफ पे कॉर्नर आ गया, ठीक है। अगर मान लिया ग्राफ ऐसे बनना है तो उसका मतलब क्या, पहले तो डायरेक्शन ये था जाने का, फिर अचानक चेंज हो गया, ऐसे हो गया। बाकी किसी भी पॉइंट पे देखो डायरेक्शन स्मूथली चेंज हो रहा है, मतलब पता भी नहीं लगेगा डायरेक्शन चेंज हो रहा है, इस पॉइंट पे जर्क लगेगा अचानक। तो अगर ग्राफ पे किसी भी पॉइंट पे अगर कॉर्नर आ रहा है तो वहाँ नॉन डिफरेंशिएबल हो जाएगा, ठीक है। दूसरा ये वाला ग्राफ आ गया, ये वाला जो ग्राफ है वो इस टाइप का ग्राफ है ये, ठीक है। यहाँ पे जो टेंजेंट है वो वर्टिकल है, तो ये ग्राफ तो स्मूथ है वैसे ये, ठीक है, बट फिर भी ये नॉन डिफरेंशिएबल है ए पे। पहली बार में तो हमने क्या बोला कि इस पॉइंट पे ग्राफ स्मूथ नहीं है, कॉर्नर आ गया, इसलिए नॉन डिफरेंशिएबल है। इस वाले केस में हमने क्या बोला कि ये तो देखने में तो स्मूथ लग रहा है, तो कोई दिक्कत ही नहीं, बट फिर भी नॉन डिफरेंशिएबल है। क्यों नॉन डिफरेंशिएबल है? क्योंकि इस वाले केस में इस पॉइंट पे वर्टिकल टेंजेंट आ गया, सही है। अच्छा, टेंजेंट कैसे डिफाइन करते हैं? वो जो नाइन टेंथ वाली डेफिनेशन है कि टेंजेंट एक पॉइंट पे टच करता है, वो सही डेफिनेशन नहीं है, मतलब वो तो फालतू की डेफिनेशन है। मैथमेटिकल डेफिनेशन क्या है कि अगर मेरे को ए पे टेंजेंट खींचना है तो ए से पास करने वाला एक कॉर्ड लो, जैसे मान लिया हमने ए बी कॉर्ड ले लिया, अब ए वाला पॉइंट तो फिक्स कर दिया हमने, बी को ए की तरफ मूव किया, फिर हमने देखा कि ये कॉर्ड किस लाइन को अप्रोच कर रहा है, तो इस वर्टिकल लाइन को अप्रोच कर रहा है। ऐसे ही फिर हमने लेफ्ट हैंड साइड से किया, सी पे पॉइंट लिया, सी को चलाया ए की तरफ, फिर हमने देखा कि ए सी लाइन कहाँ जा रहा है, वो भी इस वर्टिकल लाइन को ही अप्रोच कर रहा है। तो राइट हैंड साइड से और लेफ्ट हैंड साइड से सेम टेंडेंसी आ गया ये वर्टिकल लाइन का, तो ये जो वर्टिकल लाइन है ये टेंजेंट हो गया। अगर सेकंड ग्राफ के लिए, सेकंड पॉइंट के लिए, इसके लिए सेकंड पार्ट के लिए कोई मेरे से बोले कि ए पे टेंजेंट एग्जिस्ट करता है क्या, तो मैं आंसर होगा हाँ, टेंजेंट तो एग्जिस्ट करता है। टेंजेंट क्यों एग्जिस्ट करता है? <clears throat> क्योंकि ये लाइन आ गया, लाइन तो है ही, उसका स्लोप अनडिफाइंड है, दैट्स अ डिफरेंट थिंग। तो सेकंड वाले केस में टेंजेंट एग्जिस्ट करता है, हाँ। फर्स्ट वाले केस में टेंजेंट एग्जिस्ट करता है, नहीं, क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड से तो अलग लाइन आ रहा है टी वन और राइट हैंड साइड से अलग लाइन आ रहा है टी टू, ये सेम लाइन तो नहीं आया, इसलिए पहले केस में टेंजेंट एग्जिस्ट नहीं करता है। दूसरे केस में टेंजेंट एग्जिस्ट करता है बट उसका स्लोप अनडिफाइंड है, तो उसका स्लोप अनडिफाइंड होने से क्या हो गया, फंक्शन नॉन डिफरेंशिएबल हो गया। अब तीसरे केस में आ जाए, तीसरे केस में जो फंक्शन है वो डिसकॉन्टिन्यूस है, तो अगर डिसकॉन्टिन्यूस है तो नॉन डिफरेंशिएबल तो हो गई होगा। अगर मेरे को पता लग जाए, मान लिया कि फंक्शन डिसकॉन्टिन्यूस है तो नॉन डिफरेंशिएबल तो हो गई होगा, ठीक है। डिसकॉन्टिन्यूस कैसा भी ग्राफ बनाओ वो डिफरेंशिएबल नहीं हो सकता, ठीक है। अच्छा, अगर फंक्शन कॉन्टिन्यूस है तो वो डिफरेंशिएबल होगा या नहीं होगा? हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, क्योंकि ये भी कॉन्टिन्यूस था बट ये नॉन डिफरेंशिएबल है। फोर्थ वाला जो पार्ट है ये भी कॉन्टिन्यूस है, ये ठीक है, ये भी ग्राफ स्मूथ है, इसमें कहीं कॉर्नर वॉर्नर नहीं आया, तो ये भी हर जगह डिफरेंशिएबल है, ठीक है। तो अब हम इसी बात को नोट बना के लिख सकते हैं, ठीक है। नोट वन क्या है, if function is non-differentiable at a point x is equals to a, then क्या क्या हो सकता है, then either first part its graph will have sharp corner, its graph will have sharp corner at x is equals to a, its graph will have sharp corner at x is equals to a, ठीक है, और graph will not be smooth, ये ठीक है। ये तो मान लिया इस तरह का केस हो गया, ये ठीक है, इस तरह का केस हो गया। फिर जैसे लेफ्ट हैंड साइड से तो टेंजेंट और कहीं जा रहा है, राइट हैंड साइड से टेंजेंट और कहीं, ये तो फर्स्ट, फर्स्ट रीजन हो गया, ये ठीक है। और, और रीजन क्या हो सकता है, वर्टिकल टेंजेंट, ये ठीक है, वर्टिकल टेंजेंट हो सकते हैं। वर्टिकल टेंजेंट में भी फंक्शन अनडिफाइन हो जाएगा। अच्छा, इस वाले केस में ग्राफ जो है, ग्राफ में और मे नॉट हैव कॉर्नर। जैसे तुम एक ग्राफ तो मान लिया ये देखा इस तरह से, तो ये तो स्मूथ है, इसमें तो कोई कॉर्नर नहीं है। अगर मान लिया एक ग्राफ मैंने ऐसे बनाया तो इसमें तो ये वर्टिकल टेंजेंट आ रहा है, इसमें भी वर्टिकल टेंजेंट है, इसमें भी वर्टिकल टेंजेंट है। दोनों में अंतर क्या है कि इसमें तो हमें कॉर्नर दिखाई दे रहा है, इस वाले केस में कॉर्नर नहीं है, ये स्मूथ है। ठीक है, अभी तो हम क्या बात करें, ग्राफिकली क्या बात करें कि अगर फंक्शन नॉन डिफरेंशिएबल है तो क्या क्या हो सकता है। पहला तो हो सकता है कि उसमें इस तरह का कॉर्नर आ जाए, ठीक है। दूसरा हो सकता है वर्टिकल टेंजेंट आ जाए, और तीसरा हो सकता है और ग्राफ may be discontinuous at x is equals to a। ठीक है, मान लिया अगर ऐसे कोई ग्राफ है तो ये डिफरेंशिएबल नहीं हो सकता, ये ठीक है। तो अगर मेरे से बोले कि फंक्शन जहाँ पे डिफरेंशिएबल होता है वहाँ पे ग्राफ स्मूथ नहीं होता, ये स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है, तो मेरा आंसर होगा फॉल्स है। क्यों? क्योंकि वर्टिकल टेंजेंट भी तो आ सकता है, वर्टिकल टेंजेंट में तो ऐसा, ऐसा हो सकता है ग्राफ स्मूथ हो। ठीक है, अगर ग्राफ के ऊपर कॉर्नर आ रहा है, ये ठीक है, फिर मैं बोलूँगा वो नॉन डिफरेंशिएबल होगा, तो ये बात सही है। ठीक है।